तो ये है शर्मा जी, और शर्मा जी सोच रहे हैं व्यापार करने की। हेलो, मैं शर्मा और मैं सोच रहा हूँ एक बिजनेस करने की जिसका हिसाब किताब मैं Tally में रखूंगा। अब ये Tally में हिसाब किताब तब रख पाएंगे जब ये Tally और व्यापार से संबंधित कुछ शब्दों के बारे में जानकारी रखते हों, नहीं तो ये हमेशा कंफ्यूज ही रहेंगे कि ये सारे जो अभी शब्द Tally में आने वाले हैं इनका मतलब क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले शर्मा जी को ज़रूरत हुई अपना बिजनेस शुरू करने के लिए पैसे की, और कुछ पैसा उनके पास था लेकिन कुछ उन्होंने अपनी केबीसी बैंक से लिया। यहाँ पर शर्मा जी को जो पैसा बैंक ने दिया वो लोन के रूप में दिया और वो पैसा उनको वापस लौटाना है, इसलिए ये जो पैसा है ये उनकी लायबिलिटीज़ कहलाएगा, यानी दायित्व जो कि उनको वापस करना है या उनके बिजनेस को वापस करना है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसी पैसे को शर्मा जी ने अपने बिजनेस में लगाया और जो कुछ पैसा उनके पास था वो भी उन्होंने अपने बिजनेस में लगाया और खोला शर्मा जनरल स्टोर। अब ये जो पैसा उन्होंने अपने बिजनेस में लगाया ये पैसा कहलाएगा कैपिटल, और जो व्यापार, जो दुकान उन्होंने शुरू की वो उनका ट्रेड कहलाएगा। यहाँ पर वो लाभ कमाने के लिए यानी प्रॉफिट कमाने के लिए चीज़ों को खरीदेंगे और बेचेंगे। तो आप समझ गए होंगे कि व्यापार और कैपिटल क्या है। अब शर्मा जी अपनी दुकान का यानी अपने व्यापार का मालिक कहलाएंगे और ऑनर कहलाएंगे। इन दोनों को हमें अलग-अलग रखना है हमेशा, यानी व्यापार को और शर्मा जी को अलग-अलग रखना है। जो घाटा, जो नुकसान, जो सारी चीज़ें होंगी वो इसी बिजनेस के साथ में होंगी। अगर लोन भी लिया जाएगा तो इसी बिजनेस के ऊपर लिया जाएगा, अगर कोई चीज़ खरीदी जाएगी तो बिजनेस के लिए खरीदी जाएगी, बेची जाएगी तो भी बिजनेस ही उसको सेल करेगा। अब यहाँ पर केवल दुकान लेने से ही थोड़ी काम चल जाएगा, इसके लिए हमें और भी चीज़ें खरीदनी होंगी। जैसे हमें शॉपिंग कार्ट लेना होगा, शर्मा जी को बैठने के लिए या उनके एम्प्लॉय को बैठने के लिए कुर्सी भी चाहिए होगी, हिसाब किताब के लिए Computer चाहिए होगा, या फर्नीचर खरीदना होगा, या इन्वर्टर खरीदना होगा। अब ये वो सारी चीज़ें हैं जो शर्मा जी इनको विक्रय नहीं करेंगे, उनको बेचेंगे नहीं, इनको प्रॉफिट कमाने के लिए बेचना नहीं है, लेकिन बिजनेस के लिए इनको बहुत ज़रूरत है। बिजनेस इन चीज़ों के बगैर नहीं किया जा सकता। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये एसेट्स कहलाएंगी। जैसे ये जो बिल्डिंग है, जो दुकान है, जो उस बिल्डिंग के अंदर रखा हुआ सामान है जिससे बिजनेस किया जाएगा, तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये एसेट्स कहलाती हैं। तो आप समझ गए होंगे कि एसेट्स क्या होते हैं। इसके बाद में दोबारा से शर्मा जी आ गए और शर्मा जी ने अपनी दुकान के लिए कुछ सामान खरीदा जो उन्हें बेचना है, जिससे उन्हें व्यापार करना है। तो ये जो सारा सामान है ये गुड्स कहलाएगा। और बिजनेस की भाषा में जब आप लाभ कमाने के लिए या पुनः बेचने के लिए जो सामान खरीदते हैं उसे हम गुड्स कहते हैं। तो एक तरफ तो एसेट्स था जिसकी ज़रूरत बिजनेस को थी, लेकिन वो हमें बेचना नहीं था। लेकिन एक तरफ ये जो गुड्स हैं ये हमें सेल करने हैं और ये सेल करने के बाद हमें प्रॉफिट होगा, यानी शर्मा जी को लाभ होगा, तभी तो वो खुश रह पाएंगे। अब यहाँ पर हम जानेंगे क्रय और विक्रय को। तो यहाँ पर शर्मा जी आ गए अपनी दुकान के साथ में और इन्होंने दुकान में से लाभ कमाने के लिए कुछ सामान खरीदा था, जिसे हम गुड्स कहेंगे या दूसरी भाषा में हम माल भी कह सकते हैं कि माल खरीद रहे हैं या बेच रहे हैं। अब ये माल भी बिजनेस में दो तरह का होता है, एक तो बना हुआ हम खरीद लेते हैं किसी से, एक दूसरा हम बनाते हैं, मैन्युफैक्चर करते हैं। लेकिन फिलहाल में शर्मा जी को मैन्युफैक्चर करने की कोई ज़रूरत नहीं है, कच्चा माल खरीदने की ज़रूरत नहीं है, वो बना हुआ माल खरीद के ही बेच सकते हैं। तो लाभ कमाने के लिए या पुनः बेचने के लिए जब हम माल को खरीदते हैं तो वो परचेज कहलाता है और इसकी जो एंट्री है Tally में वो भी परचेज रजिस्टर में की जाती है, एसेट्स की नहीं की जाती। वहाँ पर आपको फर्नीचर Account अलग बनाना है, Computer Account अलग बनाना है, स्टेशनरी का Account अलग बनाना है, जो भी आप अपने बिजनेस के लिए खरीद रहे हैं। लेकिन जब आप गुड्स को खरीदते हैं तो उसके लिए आपको जो एंट्री है वो परचेज Account में करनी है। इसके बाद में जब ये जो आइटम है आपके जो गुड्स हैं वो सेल किए जाएंगे तो जो उनकी एंट्री होगी वो विक्रय Account में होगी, यानी सेल्स Account में होगी। तो आप समझ गए होंगे कि माल को खरीदना यहाँ पर परचेज कहलाएगा और इसी माल को यानी गुड्स को बेचना विक्रय कहलाएगा। इसकी एंट्री विक्रय में जाएगी जब इस माल को हम बेचेंगे तो, और जब खरीदेंगे तो क्रय में जाएगी यानी परचेज में जाएगी। तो यही तो सिस्टम होता है बिजनेस का, हम माल खरीदते किसी और से हैं और बेचते किसी और को हैं, कहीं और से पैसा लगाते हैं और जो इनकम होती है वो हमारी होती है। अब यहाँ पर अचानक से शर्मा जी को महीने के बीच में ही किसी काम के लिए, अपने निजी खर्चे के लिए कुछ पैसों की ज़रूरत पड़ी और वो पैसा उनको कहाँ से मिलेगा? अपनी दुकान से। अब वो जो पैसा शर्मा जी ने बीच में ही अपनी दुकान से लिया वो पैसा कहलाएगा हिंदी में आहरण और इंग्लिश में ड्राइंग्स। अब ये जो ड्राइंग्स है शर्मा जी की प्रॉपर्टी तो नहीं है, ये प्रॉपर्टी किसकी है? बिजनेस की। तो ये जो पैसा है शर्मा जी को वापस भी करना होगा, तो इसके लिए भी आप अलग से Account बनाएंगे Tally में। तो बाद में शर्मा जी की जिम्मेदारी बनती है कि ये जो ड्राइंग्स, जो पैसा उन्होंने वहां से लिया है, इसको अपने बिजनेस को वापस लौटाएं। शर्मा जी ने अपनी दुकान तो खोल ली और दुकान में उन्होंने कुछ सामान भी खरीदा था, जैसे जनरल स्टोर का सामान होता है। अब ये जो सामान है ये Account की भाषा में रहतिया कहलाता है, यानी स्टॉक कहलाता है। अब इसे माल भी कह सकते हैं। तो ये कई तरीके का होता है कि आप अपनी दुकान में कच्चा माल लेके आ रहे हैं, उसको बना रहे हैं, अधूरा माल भी होगा, कुछ बना हुआ होगा, कुछ बन गया होगा, तो वो पिछले वीडियो में हमने बोला था कि उसको हम गुड्स कहते हैं, जो माल हम बेचने के लिए तैयार करते हैं। लेकिन हम इसको स्टॉक भी कहते हैं कि हमारे पास जो तैयार माल है, जो गुड्स है, उसकी क्वांटिटी क्या है, कितना है।
यानी उसके 10 पीस बचे हैं, 25 पीस बचे हैं या 50 पीस बचे हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो स्टॉक कहलाती है। अब ये जो स्टॉक है इसका हम हिसाब किताब पूरे साल के लिए रखते हैं, यानी वित्तीय वर्ष के लिए रखते हैं। और ये वित्तीय वर्ष कब से कब तक होता है? एक अप्रैल से लेके 31 मार्च तक। यानी आप बही खाते में एक अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक आपके पास कितना स्टॉक रहा उसका हिसाब किताब रखेंगे। लेकिन अब ज़रूरी नहीं है कि ये जो सारा स्टॉक आपके पास में है, आपके गुड्स का, वो बिक ही जाए। साल के लास्ट में कुछ स्टॉक रह भी जाता है, जैसे शर्मा जी का रह गया। इसको हम बोलेंगे अंतिम रहतिया, यानी क्लोजिंग स्टॉक। जो 31 मार्च को उनके पास माल बचा उसे हम क्लोजिंग स्टॉक कहेंगे। लेकिन अब ये माल का शर्मा जी करेंगे क्या? क्या फेंक देंगे या किसी को बाहर बेच देंगे या अपने ही पास रखेंगे? जी नहीं, वो अपने ही पास रखेंगे और वही क्लोजिंग स्टॉक 1 अप्रैल को कहलाएगा प्रारंभिक रहतिया या ओपनिंग स्टॉक। अब इसी स्टॉक के साथ में शर्मा जी अगले साल से व्यापार करना शुरू कर देंगे, है ना बढ़िया। इसके बाद शर्मा जी का व्यापार अच्छा खासा चलने लग गया, लेकिन इसमें शर्मा जी ने कुछ लोगों से उधार लिया भी था और कुछ लोगों को उधार दिया भी था। तो अब जिन लोगों से शर्मा जी ने उधार लिया था या शर्मा जी को जिन लोगों का पैसा देना था वो कहलाए लेनदार यानी क्रेडिटर्स। ये क्रेडिटर्स वो लोग होते हैं जो हमेशा शर्मा जी से पूछते हैं, भाई कब आऊँ पैसा लेने के लिए। इसमें आपका बैंक भी हो सकता है या आपके कुछ और लोग भी हो सकते हैं जिनको आपको पैसा वापस करना हो। और इसके बाद शर्मा जी ने कुछ लोगों को पैसा दिया भी था उधारी में, जो पैसा उनको वापस करना था। अब वो लोग कहलाते हैं देनदार यानी डेबिटर्स। इसमें शर्मा जी का मामा का लड़का भी था जिसने अभी तक पैसा नहीं दिया है, और वो जब भी उससे पैसा मांगने जाते हैं तो वो बोल देते हैं कल आना। तो ऐसे बिजनेस में होता रहता है। अब चलिए आगे कुछ और चीज़ समझ लेते हैं। अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं शर्मा जी के ऊपर लाइबिलिटीज़ क्या-क्या बनती हैं, यानी उनके दायित्व क्या-क्या होते हैं। यहाँ पर जब हम लाइबिलिटीज़ की बात करते हैं तो ये दो तरह की होती हैं। जब हम किसी से पैसा उधार लेते हैं और उसे वापस लौटाना होता है तो वो हमारे दायित्व कहलाते हैं। जैसे शर्मा जी ने अपने बैंक से लिया या और कुछ लोगों से लिया, या कुछ ऐसी चीज़ें भी होती हैं जो उनको किसी को देनी होती हैं। तो ये दो तरह के होते हैं, पहला करंट या शॉर्ट लाइबिलिटीज़ और दूसरा फिक्स या लॉन्ग लाइबिलिटीज़। अब शॉर्ट और लॉन्ग लाइबिलिटीज़ में क्या अंतर है? शॉर्ट लाइबिलिटीज़ वो होती हैं जो पैसा शर्मा जी को एक साल के भीतर किसी को वापस लौटाना है। अब इसमें कौन-कौन सी चीज़ें आ जाएंगी? जैसे किसी लेनदार का पैसा वापस करना है, जैसे मैंने आपको बताया था किसी से आपने पैसा जो उधार लिया है वो आपको वापस करना है कम समय के लिए जो उधार लिया है, या आपने किसी कस्टमर से जो पैसा लिया है एडवांस के रूप में, वो भी हो सकता है शॉर्ट लाइबिलिटीज़ में। दो आपकी दुकान का किराया, शर्मा जी की दुकान का किराया दो तीन महीने का उन्होंने कहीं दुकान किराए पे ली है या फिर कोई गोदाम किराए पे लिया है, उसका पैसा देना है। बिजली का बिल है, अगर दो तीन महीने का रुक गया है तो वो देना है। अगर कोई टैक्स उनके ऊपर बनता है और वो उनके ऊपर बकाया हो तो वो भी शॉर्ट और करंट लाइबिलिटीज़ में आ जाएगा, जो भी लाइबिलिटीज़ एक साल के भीतर शर्मा जी को देनी होंगी। अब एक साल से ज़्यादा वाली जो लाइबिलिटीज़ हैं उन्हें हम फिक्स लाइबिलिटीज़ कहते हैं या लॉन्ग लाइबिलिटीज़ कहते हैं। जैसे कि बैंक का लोन, कई सारी जो बैंक होती हैं, सीधी सी बात है बैंक आपको एक साल से कम के लिए तो उधार देगी ही नहीं, ज़्यादा समय के लिए देगी, जैसे दो साल के लिए, तीन साल के लिए, पाँच साल के लिए, तो वो सारी लाइबिलिटीज़ कहलाती हैं फिक्स या लॉन्ग। अब इसमें क्या हो सकता है, बैंक का लोन हो सकता है या किसी व्यक्ति से ली गई लंबी उधारी हो सकती है। तो इस तरह से जो शर्मा जी का कंफ्यूजन है वो दूर हुआ लाइबिलिटीज़ को लेके, स्टॉक को लेके और लेनदार और देनदार को लेके। तो ये है शर्मा जी, और शर्मा जी ने अपना एक जनरल स्टोर खोला है जिसमें बिजनेस करने के लिए उन्होंने कुछ सामान खरीदा है जिससे वो बिजनेस करेंगे, उसको बेचेंगे नहीं, उससे व्यापार करेंगे और व्यापार के लिए वो बहुत ज़रूरी है। जैसे उन्होंने ये बिल्डिंग ली है, उन्होंने कुछ कुर्सियाँ खरीदी हैं, कंप्यूटर्स खरीदे हैं, उन्होंने कुछ कार्ड्स खरीदे हैं, इसके अलावा उन्होंने दुकान में फर्नीचर भी लगवाया है और भी बहुत सारा काम करवाया है। तो इन सब चीज़ों के बीच में वो ये परेशान हैं इस चीज़ को लेकर कि इसमें से एक्सपेंस क्या है और एसेट्स क्या है। तो चलिए इसको भी क्लियर कर देते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एसेट्स के बारे में, जिनको हम संपत्ति भी कहते हैं। तो शर्मा जी आ गए। शर्मा जी, एसेट्स वो सारी चीज़ें होती हैं जिन पर बिजनेस का अधिकार होता है और जो कभी ना कभी कैश में कन्वर्ट की जा सकती हैं, यानी उनकी जो वैल्यू है वो कैश में कन्वर्ट की जा सकती है। जैसे आपने Computer खरीदा तो उसकी भी कोई ना कोई वैल्यू होगी, अगर आपने अपनी कोई बिल्डिंग ले रखी है तो उसकी भी कोई ना कोई वैल्यू होगी। और ये जो सारी चीज़ें होती हैं ये बिजनेस के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। अब जो एसेट्स होते हैं वो दो तरह के होते हैं, पहला करंट एसेट्स और दूसरा फिक्स एसेट्स। तो सबसे पहले हम करंट एसेट्स के बारे में जानेंगे। करंट एसेट्स वो एसेट्स होते हैं कि अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप एक साल के भीतर उनको कभी भी कैश में कन्वर्ट कर सकते हो, अगर ज़रूरत पड़े तो। वैसे हम इन्हें बेचते नहीं हैं, लेकिन फिर भी अगर ज़रूरत पड़े तो एक साल के भीतर आप इनको कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। जैसे आपके जो देनदार होते हैं, अरे वही देनदार जो आपसे उधार ले जाते हैं सामान और जिनको आपको वापस करना होता है पैसा। उसके बाद हमने बात की थी पिछले वीडियो में स्टॉक की, यानी वो आइटम जो आप साल भर बेचते हो, तरह तरह के आइटम और उनकी क्वांटिटी बेचने के बाद में कुछ सामान बच जाता है जिनको अगली साल भी ट्रांसफ़र करते हो। हमने पिछले वीडियो में बताया था कि आपको ओपनिंग स्टॉक्स क्या होते हैं, क्लोजिंग स्टॉक्स क्या होते हैं, ये वही स्टॉक्स हैं। इसके बाद में जो कैश आपके पॉकेट में है, आपके गले में है, आपके काउंटर में है और जो पैसा आपके बैंक में जमा है, ये जो सारी चीज़ें हैं वो करंट एसेट्स कहलाती हैं, जिनको आप एक साल के भीतर कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। अगर कोई पैसा आपसे उधार ले गया है, जैसे देनदार हैं, तो वो दो तीन महीने में, चार महीने में वापस कर देगा। आपका स्टॉक है, आपका स्टॉक एक महीने के अंदर, दो महीने के अंदर, तीन महीने के अंदर सेल ही होता रहेगा, बिक जाएगा। अगर बचा भी है, जैसे जनवरी का स्टॉक है तो फरवरी में सेल हो जाएगा, मार्च में सेल हो जाएगा, लेकिन ये बारह महीने के भीतर ये जो सारे एसेट्स हैं ये सेल हो जाएंगे या कैश में कन्वर्ट हो जाएंगे। अब बात करते हैं फिक्स एसेट्स की। ये वो एसेट्स होते हैं जिनको आप एक साल से लंबे समय के लिए अपने पास में रखते हैं। जैसे आपकी ज़मीन हो गई, बिल्डिंग हो गई, जैसे शर्मा जी ने दुकान ली है उसके अंदर का फर्नीचर हो गया, आपकी मशीनरी हो गई, अगर आपने कोई डिलीवरी बॉय रखा है तो आपको उसको बाइक भी देनी पड़ेगी, वो हो गया। अगर आप कहीं बाहर सामान बेचते हो तो उसके लिए आपको कोई वाहन लेना पड़ेगा, वो हो गया। आपने शोकेश बनाने के लिए कुछ फर्नीचर लगवाया है, वो हो गया। तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो फिक्स एसेट्स में आती हैं। ये भी दो तरह के होते हैं, पहला टेंजिबल एसेट्स और दूसरा नॉन टेंजिबल एसेट्स। अब ये टेंजिबल क्या होता है? टेंजिबल वो चीज़ें होती हैं जिनको आप टच करके देख सकते हो, हिंदी में उसको मूर्ति कहते हैं, जिसको आप छू कर देख सकते हो। तो यहाँ पर जो टेंजिबल एसेट्स हैं वो क्या हैं? वो वही एसेट्स हैं जो आपके पास ज़मीन है, बिल्डिंग है, फर्नीचर है और वाहन है। ये आपको सामने दिखाई देते हैं और आप छू सकते हो। लेकिन जब आपका बिजनेस पुराना हो जाता है, आप मार्केट में आपकी धाक जम जाती है, तो आपके पास बन जाते हैं नॉन टेंजिबल एसेट्स भी। वो कौन से होते हैं? वो होते हैं आपका ट्रेडमार्क और आपका कॉपीराइट। अब ट्रेडमार्क और कॉपीराइट क्या होते हैं कि शर्मा जी ने अपना एक लोगो बना लिया और जगह जगह दुकान खोल दी बहुत सारी। अब शर्मा जी का लोगो और उनका नाम कोई दूसरा इस्तेमाल नहीं कर सकता है, यानी उनकी एक साख है। जैसे आप मान लीजिए कि आप डेल के Computer का नाम अपनी दुकान पे इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, आप एचपी का नाम अपने शॉप पे इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, आप टी सीरीज़ के नाम से कोई नई कंपनी नहीं बना सकते हैं। तो इसी तरीके के जो सारे ट्रेडमार्क और कॉपीराइट्स होते हैं, जैसे किसी की बनाई हुई कोई चीज़ है और वो आप नहीं बना सकते, उसी मॉडल की कोई चीज़ दूसरी आप नहीं बना सकते हैं, तो वो कॉपीराइट्स होते हैं। तो इस तरह से ये जो एसेट्स होते हैं इनको आप छू तो नहीं सकते, लेकिन आप आपकी ब्रांडिंग कर सकते हैं। अगर कोई दूसरा बंदा इसको इस्तेमाल करेगा तो वो पहले तो आपसे परमिशन लेगा और उसके बाद में भी आप उससे लाभ कमा सकते हैं। आप किराया ले सकते हैं कि भैया अगर तेरे को मेरा नाम इस्तेमाल करना है तो तुझे मुझे इतने पैसे देने पड़ेंगे, और अगर तू मेरी परमिशन के बगैर इस्तेमाल करेगा तो मैं तेरे ऊपर केस भी कर सकता हूँ। तो आप समझ गए होंगे कि ये भी एक एसेट्स है, यानी आपकी संपत्ति है। अब इतनी देर से हमने लाभ तो कमा लिया, अब खर्चे के बारे में भी तो जान लेते हैं। तो अब बात करते हैं हम एक्सपेंस की, यानी लागत की। जब आप कोई बिजनेस करते हैं तो उसमें आपको ढेर सारा खर्चा करना पड़ता है, कुछ चीज़ें खरीदनी पड़ती हैं, आपको लेबर लगानी पड़ती है, आपको किराया भाड़ा देना पड़ता है, और ये वही खर्चा है जो आपके बिजनेस के लिए ज़रूरी होता है। आप सामान लेके आते हैं, उसको कहीं से बनवाते हैं, मैन्युफैक्चरिंग में पैसा लगाते हैं, ये सारी चीज़ खर्चे में आती है। तो शर्मा जी और शर्मा जी की दुकान के साथ में क्या-क्या खर्चा हो सकता है वो भी समझ लेते हैं। तो एक्सपेंस भी दो तरह के होते हैं, पहला प्रत्यक्ष और दूसरा अप्रत्यक्ष, यानी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। अब डायरेक्ट को हम समझ लेते हैं क्या होता है। डायरेक्ट में वो एक्सपेंस या व्यय शामिल होते हैं या वो खर्चा शामिल होता है जिसको आप अपनी किसी भी प्रोडक्ट की कीमत में शामिल कर सकते हो। तो मान लीजिए आपको ब्रेड खरीद के लेके आने हैं अपनी दुकान के लिए, लेकिन जो ब्रेड मिलते हैं वो आपकी दुकान से 10 किलोमीटर दूर मिलते हैं। तो वहाँ तक का जो आपका पेट्रोल खर्च होगा, आपका भाड़ा खर्च होगा, उसकी कीमत को आप अपने ब्रेड की कीमत में जोड़ देते हो और तब सेल करते हो उसको। ऐसा नहीं है कि आपने वहाँ से भी दस रुपये का खरीदा और यहाँ पर भी आगे आपने दस ही रुपये का बेच दिया। आप ये, आप उसको ग्यारह या बारह रुपये का ही सेल करोगे, ना कि दस रुपये का ही सेल करोगे, क्योंकि आपने वहाँ तक भाड़ा भी तो खर्च किया है। तो ये सारी चीज़ें जो प्रत्यक्ष व्यय होता है वो आपकी वस्तु की कीमत में शामिल हो जाता है। अब इसमें होता क्या क्या है, आपने दुकान पे कुछ सामान रखा है, जैसे दाल है, चीनी है, अब उनके एक एक किलो की पैकेजिंग कराते हो, या आपके कुछ ऐसे पैकेट्स हैं जो छोटे छोटे पैकेट में बनते हैं, तो उसके लिए भी आपको एम्प्लॉय रखने पड़ेंगे और उसकी पैकेजिंग करानी पड़ेगी, वहाँ भी आपका खर्चा होगा। माल खरीदते समय जो आप लाते हो, माल जिस भी आप टेंपो में लेके आ रहे हो या किसी बाइक पर माल मंगा रहे हो, और बीच में वो जो एम्प्लॉय है, जो पेट्रोल का खर्चा है, जो उसमें भाड़ा खर्च हो रहा है, वो सारी चीज़ें आपको साथ के साथ देनी पड़ती हैं और वो सारी चीज़ें प्रत्यक्ष व्यय होती हैं, आपको दिखाई देती हैं कि भाई इस चीज़ को लाने में मुझे इतना खर्चा हो गया, अब ये मुझे इतने की पड़ी। तो आप समझ गए होंगे कि प्रत्यक्ष व्यय क्या होता है। अब बात करते हैं अप्रत्यक्ष व्यय की, यानी इनडायरेक्ट एक्सपेंस की। इनडायरेक्ट एक्सपेंस वो एक्सपेंस होते हैं जो आपकी सामान की कीमत पे कोई असर नहीं डालते। अगर ब्रेड का पैकेट आप बारह का बेच रहे हो तो बारह का ही बेचोगे, वो आपने डायरेक्ट एक्सपेंस उसमें शामिल कर लिया। लेकिन अब आप जगह जगह चौराहे पर जाकर ये होर्डिंग या बैनर या बोर्ड लगाते हो कि भैया ब्रेड आपको वहाँ पर अच्छा मिलेगा, और वो विज्ञापन आप करते हो, उसमें आप पैसा खर्च करते हो, तो वो विज्ञापन और वो पैसा जो आप खर्च कर रहे हो वो कहलाता है अप्रत्यक्ष व्यय। आपने उसमें भी तो पैसा खर्च किया, लेकिन उसकी कीमत को आप अपने ब्रेड के पैकेट की कीमत में शामिल नहीं कर सकते हो। तो ऐसे खर्चे जो दिखाई नहीं देते लेकिन होते हैं और आपके प्रॉफिट को कम करते हैं, वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस कहलाते हैं। जैसे आपने किसी चीज़ में छूट दी, आपका बिजली का बिल है दुकान का, अब आपको बिजली तो चलानी है, आप रेफ्रिजरेटर रखोगे, बहुत सारी चीज़ ऐसी आती हैं जनरल स्टोर में, जैसे मक्खन है, दूध है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें ख़राब होने वाली जिनको आपको फ्रिज में तो रखना ही पड़ेगा। अब उसके लिए आपको फ्रिज लेना पड़ेगा। अब उसका आप बजट उसमें शामिल तो नहीं कर सकते मक्खन के पैकेट में, या फिर आप ब्रेड के पैकेट में उसका बिल तो शामिल नहीं कर सकते। आप विज्ञापन कर रहे हो, मैंने अभी आपको बताया, आप किसी चीज़ में डिस्काउंट दे रहे हो, 25% डिस्काउंट दे दिया आपने, अब ये भी आपके विज्ञापन में ही शामिल हो गया, लेकिन जो डिस्काउंट है वो भी आपके प्रॉफिट को कम करता है, लेकिन हो सकता है कि उससे सेल बढ़ जाए, लेकिन ये भी अप्रत्यक्ष व्यय ही होता है। आपकी दुकान का रखरखाव, उसकी मरम्मत, आपने अपनी दुकान का बीमा भी कराया होगा, अगर कभी कोई घटना हो जाए तो भैया उससे निकलना है बाहर, तो उसके लिए बीमा भी कराया होगा। आपका टेलीफोन का बिल, क्योंकि आप कस्टमर केयर सर्विस भी अपने यहाँ पे रखते हो, कोई फ़ोन करे आपके पास कि शर्मा जी ये आप सामान भिजवा दीजिए घर पे, आपका खर्चा ही हो रहा है, आप ग्राहकों को एक सुविधा दे रहे हो, लेकिन उससे आपकी चीज़ों की कीमत में कोई अंतर नहीं पड़ रहा है। क्यों? अगर ग्राहक आपकी दुकान पर आएगा तो ब्रेड का पैकेट आप उसको बारह का दोगे, और फ़ोन करके घर पे मंगवाएगा तो भी आप उसको ब्रेड का पैकेट बारह का ही दोगे। और जो आपने दुकान पर एम्प्लॉय रखा है उसकी भी आप सैलरी देते हो, और उसकी सैलरी भी ऐसा तो नहीं करते कि अपनी दुकान की चीज़ों की कीमत में ऐड कर देते हो, उसको भी आप अपने पास से सैलरी देते हो। तो ये जो सारी चीज़ें होती हैं ये कहलाती हैं अप्रत्यक्ष व्यय, यानी इनडायरेक्ट एक्सपेंस। खर्चा तो होता है लेकिन आप उसको वस्तु की कीमतों में जोड़ते नहीं हो, और प्रत्यक्ष व्यय को आप जोड़ देते हो। तो आशा है आप समझ गए होंगे कि एसेट्स और एक्सपेंस क्या होते हैं। तो जब Tally में हम काम करेंगे तो इन चीज़ों की मदद से हमारा Tally में काम करना इतना सरल हो जाएगा कि अगर आपको पता है कि ये विज्ञापन है, एडवर्टाइजमेंट है, तो ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस है और ये मुझे वहाँ पे फीड करना है। और ये अगर भाड़ा है, सामान को लाने में खर्च हुआ है, तो ये मुझे डायरेक्ट एक्सपेंस में फीड करना है। कितना सरल हो जाएगा आपके लिए Tally में काम करना। हेलो, मैं हूँ शर्मा। मैंने एक जनरल स्टोर खोला है जिसका हिसाब किताब मैं Tally में रखने वाला हूँ, लेकिन डायरेक्ट इनकम और इनडायरेक्ट इनकम को लेके परेशान हूँ। समझ में नहीं आ रहा है ये दोनों क्या होते हैं, क्योंकि मेरा फ़ायदा तो इसी से होने वाला है। तो देखा आपने, शर्मा जी को अपनी इनकम को लेकर चिंता है और वो ये समझ नहीं पा रहे हैं कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इनकम क्या-क्या होती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हम जानेंगे सबसे पहले डायरेक्ट इनकम के बारे में, जिसे हिंदी में प्रत्यक्ष आय भी कहते हैं। दोस्तों, प्रत्यक्ष आय या इनकम वो इनकम होती है जो आपको सीधे-सीधे आपके ग्राहक से प्राप्त होती है। जैसे शर्मा जी, शर्मा जी ने अपनी दुकान खोली जिसका नाम था शर्मा जनरल स्टोर, और वो उसके लिए कुछ आइटम लेकर आए थे जो कि जनरल स्टोर पर होते ही हैं, जैसे ब्रेड है, आपके घरेलू ज़रूरतों के कोई सामान है। अब वो जो सामान था वो किसी एक विशेष कीमत पर खरीद कर लाए थे।
लेकिन सामान की खरीदने वाली कीमत और बेचने वाली कीमत दोनों अलग-अलग होती हैं। तो यहाँ पर उन्होंने अपने ग्राहक को कुछ सामान बेचा। जो सामान शर्मा जी लेकर आए थे, यानी जो ब्रेड शर्मा जी लेकर आए थे, वो उन्हें तीस रुपये का पड़ा था, लेकिन वही ब्रेड शर्मा जी ने अपने कस्टमर को पैंतीस रुपये का बेचा। अब कस्टमर ने शर्मा जी को उनके ब्रेड के बदले वही पैंतीस रुपये दिए। तो ये जो इनकम अभी शर्मा जी की हुई है अपने माल को बेचने से, ये इनकम डायरेक्ट इनकम या प्रत्यक्ष आय कहलाती है। उनको सीधे सीधे ये पैसे उनके ग्राहक से मिले। अब जानते हैं अप्रत्यक्ष आय के बारे में, यानी इनडायरेक्ट इनकम के बारे में। तो शर्मा जी फिर से अपनी दुकान के साथ में आ गए, लेकिन शर्मा जी के पास यही अकेली दुकान नहीं थी, एक दुकान और भी थी जो उन्होंने एक कॉफ़ी शॉप वाले को रेंट पर दी थी। तो वहाँ से शर्मा जी को उसका रेंट मिला करता है। दूसरी, शर्मा जी कुछ चीज़ों पर अपने कस्टमर्स को डिस्काउंट देते थे एक्स्ट्रा 25%। डिस्काउंट आमतौर पर आपको प्रॉफिट जो है उसको कम कर देता है, लेकिन यहाँ पर ये जो डिस्काउंट था शर्मा जी ने वो देना बंद कर दिया। अब जब डिस्काउंट देना बंद कर दिया तो ये उनको एक तरीके से बचत होने लग गई, यानी ये भी उनकी इनकम का एक हिस्सा बन गई। इसके बाद में कुछ ग्राहक शर्मा जी के ऐसे भी थे जो ईएमआई पर सामान ले जाते थे। अब ईएमआई पर जो सामान जाता है उस पर शर्मा जी ब्याज लेते थे। जैसे आमतौर पर आप फ्लिपकार्ट, अमेजन से कुछ भी खरीदते हैं एक लंबे समय के अंतराल पर, तो वो उस पर ब्याज लेती हैं। आपके बैंक भी आपके क्रेडिट कार्ड पर ब्याज लेता है। वैसे आप बोलेंगे कि नो कॉस्ट ईएमआई भी आ गया है, लेकिन उसमें एक बचत का तरीका अलग है, लेकिन फिर भी ईएमआई पर जो ब्याज मिलती है वो भी इनकम में ही काउंट की जाती है। तो ये जो सारी चीज़ें थी, यानी रेंट, डिस्काउंट, ईएमआई, ये शर्मा जी की इनडायरेक्ट इनकम कहा जाएगा। तो शर्मा जी आप समझ गए होंगे कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इनकम क्या होती है। हेलो, मैं हूँ शर्मा और मैंने एक जनरल स्टोर खोला है जिसका हिसाब किताब मैं Tally में रखने वाला हूँ, लेकिन क्रेडिट और डेबिट को लेकर परेशान हूँ कि ये कैसे करें, समझ में ही नहीं आ रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो शर्मा जी, इसके लिए आपको सबसे पहले जानना होगा कि एक बिजनेस ट्रांजैक्शन क्या होता है, यानी एक बिजनेस लेन देन क्या होता है और उसको Tally में डबल एंट्री सिस्टम के माध्यम से कैसे फीड किया जाता है, और ये डबल एंट्री सिस्टम होता क्या है, लेन देन होता क्या है। तो सबसे पहले चलिए समझते हैं। जब आप किसी से कुछ लेते हैं तो साथ में उसको कुछ देते भी हैं और इसी को कहते हैं बिजनेस ट्रांजैक्शन।
जैसे अगर आपने किसी दुकान वाले से Computer लिया है तो वो आपको फ्री में तो Computer दे नहीं देगा, आपको उसे पैसे देने पड़ेंगे। या फिर अगर आप किसी दुकानदार से दस रुपए का पेन लेके आते हैं तो वो पेन आपको तब तक नहीं देगा जब तक आप उसे दस रुपए नहीं देंगे। और अगर आप उसे दस रुपए देते हैं तभी वो आपको दस रुपए मूल्य की सामग्री देगा। यानी आपस में कहीं ना कहीं लेन देन उतने रुपए का ज़रूर हो रहा होगा और बिना लेन देन के कोई भी बिजनेस ट्रांजैक्शंस नहीं किया जा सकता। इसको हम Accounting की भाषा में क्रेडिट और डेबिट कहते हैं, यानी कुछ आएगा और कुछ जाएगा। तो ये दोनों चीज़ें वहाँ पर ज़रूर होती हैं। इसी तरह से मान लीजिए आपकी मोबाइल की शॉप है और आप किसी को मोबाइल बेचते हैं तो आप उसके बदले में उससे उतनी धनराशि लेंगे जितने रुपए का मोबाइल है। यानी आप मोबाइल किसी को फ्री में नहीं देंगे। यहाँ पर दोनों जगह पर आपको लेन देन करना पड़ेगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, अगर हम किसी को कैश देंगे तो उसके बदले वो हमें Computer देगा, और अगर हम किसी से कैश लेंगे तो उसके बदले हमें कुछ ना कुछ उसको उतने रुपए मूल्य का सामान देना पड़ेगा। अगर हम एक बिजनेस में हैं, घरेलू आप तौर पर कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप व्यापार में हैं तो यहाँ पर आपको ये करना ही होगा। और अगर आप किसी को सामान दे देते हैं और उसके बदले वो आपको पैसे नहीं देता है तो यहाँ पर एक वायदा वो रख के जाएगा और वो पैसा फिर उसके नाम पे चढ़ा दिया जाएगा उधार खाते में। तो ये आपको करना ही होगा अगर आप एक व्यापार करते हैं तो। अब चलिए इसको आगे समझते हैं। तो जब Tally में हम जर्नल एंट्री करते हैं क्रेडिट और डेबिट की, तो लेफ्ट साइड जो होता है वो डेबिट के लिए होता है और राइट साइड जो एंट्री होती है वो क्रेडिट की होती है। लेकिन ये क्रेडिट और डेबिट होता क्या है, चलिए इसको भी समझ लेते हैं। डेबिट का मतलब होता है जब किसी को कुछ दिया जाता है, चाहे नगद या उधार, तो उसे डेबिट ट्रांजैक्शन कहते हैं। और जब किसी से कुछ लिया जाता है या कैश जमा किया जाता है तो उसे क्रेडिट ट्रांजैक्शन कहते हैं। लेकिन Accounting की भाषा में जो मॉडर्न Accounting है उसमें Account टाइप के अनुसार ट्रांजैक्शन करते समय डेबिट और क्रेडिट साइड का फैसला आपको करना होता है। और इसके लिए खातों की एंट्री के कुछ नियम बनाए गए हैं। और वो नियम क्या हैं उनको समझने से पहले आपको कुछ और चीज़ मैं दिखाता हूं जिससे आप वो नियम बड़े आसानी से समझ जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने आपको पांच तरह के Accounts के बारे में जानकारी दी थी, जिसमें पहला था एसेट्स, दूसरा था एक्सपेंस, तीसरा है कैपिटल, चौथा है इनकम और पांचवा है लायबिलिटी। अब ये जो पांच तरह के Account हैं वो शर्मा जी के बिजनेस और शर्मा जी के बीच में आपस में बंट जाएंगे, क्योंकि कुछ की जिम्मेदारी शर्मा जी की बनती है और कुछ की जिम्मेदारी शर्मा जनरल स्टोर की बनती है। अब शर्मा जी की और शर्मा जी के स्टोर की क्या-क्या जिम्मेदारियां हैं वो मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पर जो संपत्ति और व्यय है यानी एसेट्स और एक्सपेंस हैं वो बिजनेस की जिम्मेदारी है। ये आप कहीं पर नोट कर लीजिएगा, इसके आगे कुछ भी नहीं आएगा। और पूंजी इनकम और लाइबिलिटी शर्मा जी की ज़िम्मेदारी है। यानी ये दोनों में आपस में बंटवारा हो गया है और इसी के आधार पर आपको क्रेडिट और डेबिट डिसाइड करना है। ये बहुत सिंपल चीज़ है। तो अगर शर्मा जी के जनरल स्टोर में एसेट्स और एक्सपेंस बढ़ेंगे तो हम उनकी एंट्री डीआर में करेंगे और अगर ये दोनों घटेंगे तो हम इनकी एंट्री सीआर में करेंगे। और इसी तरह से अगर शर्मा जी के बिज़नेस में कैपिटल, इनकम और लाइबिलिटी बढ़ेगी तो इसे सीआर करेंगे और घटेगी तो डीआर करेंगे। यहाँ पर सेम उसका उल्टा है और ये आपको बिल्कुल दिमाग में फिक्स कर लेना है। इसके आगे कुछ भी नहीं आएगा। आप इस शीट को पॉज करके बड़े आराम से कहीं पर नोट कर सकते हैं। यानी पूंजी, आय और दायित्व अगर बढ़ेगा तो सीआर होगा और घटेगा तो डीआर होगा। इसी तरीके से संपत्ति और व्यय यानी एसेट्स और एक्सपेंस अगर बढ़ेंगे तो डीआर होगा और घटेंगे तो सीआर होगा। यहाँ पर ये दोनों के जो नियम हैं वो उल्टे हो जाते हैं। एक तरफ प्लस होता है सीआर तो दूसरी तरफ सीआर माइनस होता है। इसको कहीं नोट कर लीजिएगा, Tally की जब एंट्री आएगी ना तो यही चार्ट बार बार यहाँ पर ओपन करना पड़ेगा शुरुआत के दौर में, और बाद में धीरे धीरे आप इन चीज़ों को समझ जाएँगे। बाकी तो चीज़ें आप समझ ही गए कि पूंजी क्या होती है, आय क्या होती है, लाइबिलिटी क्या होती है, एसेट्स और एक्सपेंस क्या होते हैं। अब चलिए इनके जो Tally में नियम बनाए गए हैं उनको भी एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं खातों की एंट्री के नियम और ये नियम क्या हैं। तो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था पर्सनल Accounts के बारे में, रियल Account के बारे में और नॉमिनल Accounts के बारे में। इन तीनों में जब हम एंट्री करेंगे तो इनके खातों के अलग अलग नियम होते हैं और पिछले वीडियो में मैंने आपको बता दिए थे कि ये Account कौन-कौन से होते हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। अब व्यक्तिगत Accounts के लिए यानी पर्सनल Accounts के लिए जो एंट्री के नियम हैं उसमें ये है, प्राप्त करने वाले को डेबिट करो और देने वाले को क्रेडिट करो। वास्तविक Account या रियल Account के लिए जो खातों की एंट्री के नियम है तो उसके लिए आपको जो वस्तु व्यापार में आ रही है उसे डेबिट करो और जो वस्तु व्यापार से जा रही है उसे क्रेडिट करो। इसी तरह से नॉमिनल Accounts के जो नियम हैं वो ये हैं, सभी व्यय और नुकसान को यानी आपका जो खर्चा हो रहा है और जो नुकसान हो रहा है उसको आपको डेबिट करना है और जितनी आपकी इनकम हो रही है और प्रॉफिट हो रहा है उसको क्रेडिट करना है। तो ये हैं खातों की एंट्री के नियम। तो आगे आने वाले वीडियोस में आप इनको और भी अच्छे तरह से समझ जाओगे क्योंकि आपको बारीकी से इन सभी चीज़ों की जानकारी होती जा रही है। दोस्तों Tally में जब हम काम करते हैं या डेटा एंट्री करते हैं तो वहाँ पर Account बनाते समय आपको दो चीज़ें ज़रूरी हैं जो याद रखनी है या फिर आपको अपने विवेक से तय करनी होती हैं।
एक तो बहुत आसान है और दूसरी बहुत ध्यान देने वाली है। बहुत आसान क्या है, आपके Account के नाम की स्पेलिंग। जैसे आप कोई भी Account बनाते हैं Tally में, Madhav Sharma, Shubham traders, Rama sales, bank of India, इस टाइप का, तो आप में आपको जो भी स्पेलिंग इसमें रखनी हो वो आप रख सकते हैं। और दूसरी जो बहुत ध्यान देने वाली चीज़ होती है वो होती है Account का टाइप, कि ये जो माधव शर्मा है या रामा सेल्स है या बैंक ऑफ इंडिया है, ये आपको किस Account में रखना है। तो अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि ये Account क्या होता है। तो लीजिए शर्मा जी भी आगे अपना प्रश्न लेके, कोई ये तो बताओ Account क्या होता है। क्या ये जीमेल वाला होता है या फिर जो बैंक Account में हमारा पैसा जमा है वो होता है, हमें Tally में ये खोलना है? जी नहीं। आपने पुराने समय में देखा होगा कि मुंशी जी एक बही खाता लेके बैठे होते थे बिजनेस पर, और उस बही खाते में वो सारा लेन देन व्यापार का चढ़ाते थे। जैसे अगर शर्मा जी आप कोई पैसा उधार लेके गए तो आपके नाम से एक अलग से पर्चा बना दिया जाता था कि आप क्या-क्या चीज़ लेके गए हैं, और जब आप वो पैसा वापस करते थे तो आपके उसी पर्चे पर वो जो पैसा था वो वापस चढ़ा दिया जाता था। तो यहाँ पे वो जो पर्चा है उसको बोला जाता था शर्मा जी का Accounts. तो अब यही बही खाता नए ज़माने में आके Tally में जब एंटर हम इसको करते हैं तो हम हर व्यक्ति के नाम से, हर बैंक के नाम से, हर चीज़ के नाम से एक खाता बनाते हैं जिसमें उसमें से आने वाली एंट्री और जाने वाली एंट्री दोनों फीड की जाती हैं। तो इसका मतलब होता है Account. तो Account साधारण तौर पर तीन तरह के होते हैं। तो पिछले वीडियो में हमने कई सारे तरह के Account समझे हैं, जिसमें कि हमने समझा था कैपिटल, आपका इनकम, आपके एसेट्स, आपकी लाइबिलिटीज़, आपके एक्सपेंसेस। अब ये जो हमने इतने सारे Account पढ़े थे, ये Account की जो परिभाषा है उसमें सिर्फ तीन तरह से काउंट किए जाते हैं। तो सबसे पहले पर्सनल Account में आता है आपका कैपिटल Account, जो आपकी जमा पूंजी होती है, या तो बैंक में हो या फिर आपके हाथ में हो। दूसरा ड्राइंग Accounts होते हैं, जब आपने अपने बिजनेस से कोई पैसा उधार लिया है और आपको वो वापस करना है तो उसको हम ड्राइंग बोलते हैं, और ये Account भी पर्सनल Account के अंतर्गत आता है। किसी नेचुरल पर्सन्स के नाम से कोई आपने खाता खोला है, जैसे माधव के नाम से आपने खाता खोला या किसी और व्यक्ति के नाम से आपने Account खोला है, आपसे कोई पैसा उधार ले जाता है या वापस कर देता है या कोई सामान ले जाता है, तो वो भी Account पर्सनल Accounts में आते हैं। फर्म, सोसाइटी, क्लब, स्कूल्स, इनके खाते भी पर्सनल Accounts में ही काउंट किए जाते हैं। तो इसका एग्जाम्पल हो सकता है कि माधव, शुभम ट्रेडर्स, रामा सेल्स या एबीसी बैंक्स। इसके बाद आता है रियल Accounts, और यहाँ पर आपकी जितनी भी प्रॉपर्टी होती है उसके खाते रियल Account में काउंट किए जाते हैं, जैसे आपका कैश Account, आपका फर्नीचर जो आपने दुकान में लगवाया है, आपकी बिल्डिंग, आपने Computer खरीदा है शॉप के लिए, उसका Accounts भी यहाँ पर आएगा, या और भी जो आइटम आप शॉप के लिए खरीदते हैं और जो आपकी संपत्ति कहलाते हैं, इसके बारे में भी हम पिछले वीडियो में बता चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप इन सारे वीडियोज़ को एक बार देखेंगे तो ये आपकी समझ में बहुत अच्छे से आ जाएगा। इसके बाद आता है नॉमिनल Account, और नॉमिनल Account में आता है आपके एक्सपेंस वाला Account और इनकम वाला Account. एक्सपेंस आपके खर्चे होते हैं जो आप अपने बिजनेस के लिए करते हैं, जैसे आप अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी देते हैं, आप दुकान का किराया देते हैं, आप लाइट का बिल देते हैं, आप दुकान के लिए कोई विज्ञापन कराते हैं। और दूसरा आता है आपका इनकम Account, जहां से आपको रेवेन्यू की प्राप्ति होती है। तो ये थे Accounts के टाइप के Account कितने प्रकार के होते हैं। अगले वीडियो में हम जानेंगे कि इनके रूल्स क्या होते हैं, कैसे क्रेडिट और डेबिट करते हैं इन Account को अलग-अलग। हेलो, मैं हूं शर्मा और मैंने एक जनरल स्टोर खोला है जिसका हिसाब किताब मैं Tally में रखने वाला हूं। लेकिन मुझे जर्नल और लेज़र क्या होता है ये समझ में नहीं आ रहा है। लोग कहते हैं कि जर्नल एंट्री करनी होगी आपको, वो भी लेज़र में, लेकिन मैं तो Tally में एंट्री करने वाला हूँ। तो सबसे पहले समझते हैं Computer Accounting में आपका और Computer का कितना कितना काम होता है, कितनी कितनी हिस्सेदारी होती है। तो यहाँ पर 10% काम आपकी जिम्मेदारी होती है और बाकी का 90% काम Computer सॉफ्टवेयर की जिम्मेदारी होती है। यहाँ पर जो आप 10% काम करते हैं उसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं, यानी आपको क्या करना है और Computer को क्या करना है, इसको भी समझ लेते हैं। आपको करना है बिजनेस ट्रांजैक्शन की एंट्री, जो हम पिछले वीडियो में समझ चुके हैं कि बिजनेस ट्रांजैक्शन होता क्या है। और बाकी जो 90% काम है वो सॉफ्टवेयर का है, जिसमें सॉफ्टवेयर बहुत सारी रिपोर्ट बनाता है, उसको प्रिंट करता है। और आप अपने 10% काम में क्या करते हैं, आप कंपनी बनाते हैं और उसकी जर्नल एंट्री करते हैं। अब ये जर्नल एंट्री होती क्या है, इसको भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम समझने वाले हैं जर्नल और लेज़र क्या होता है। तो यहाँ पर शर्मा जी अपनी दुकान के साथ में आ गए और ये रोज कैश से कुछ ना कुछ लेन देन करते हैं। ये कभी गुड्स खरीदते हैं, कभी कुछ परचेज करते हैं, कभी कुछ सेल करते हैं। तो यहाँ पर दिन भर का जितना सारा काम होता है ना, ये बिना लिखत पढ़त के नहीं चलता है। यानी इनको पहले जो भी चीज़ बेचेंगे या जो भी चीज़ खरीदेंगे उसको किसी ना किसी रजिस्टर में एंट्री ज़रूर करना होगा। बिना एंट्री के तो यहाँ पर सारी चीज़ें भूल में पड़ जाएंगी। तो पुराने टाइम में जो बही खाता होते थे उसमें पूरे दिन में जो कुछ भी बिकता था उसकी एंट्री क्रम से की जाती थी और उसकी एंट्री डेट वाइज और क्रम वाइज, यानी जिस क्रम में वो सेल होता था उस क्रम में की जाती थी। तो उस बही खाते को ही लेज़र कहते थे और उसमें जो एंट्री जिस क्रम में की जाती थी उसको करने का जो तरीका होता था उसको जर्नल एंट्री कहते थे। तो यहाँ पर ये जो आपका बही खाता है यही लेज़र कहलाता है Computer की भाषा में। अब थोड़ा सा इसको और समझ लेते हैं। यहाँ पर जब आप जर्नल एंट्री करते हो तो हमेशा आपके दो Accounts प्रभावित होते हैं। यानी अगर माल कहीं से आप ले रहे हैं तो कहीं ना कहीं से तो आप उसको कैश दे रहे होंगे अपने बिजनेस में से, यहाँ पर मैंने आपको तीन तरह के Account बताए थे, पर्सनल, रियल और नॉमिनल। और जब तीनों Accounts में से आप किसी भी Account में कोई एंट्री करते हैं तो उसके साथ में दूसरे Account में एंट्री ज़रूर होगी। जैसे अगर आप कैपिटल Account में एंट्री करते हैं तो आपका कैश Account भी इफेक्टेड होगा। आप अपने बिजनेस में कैपिटल लेके आ रहे हैं तो वो कैपिटल कहीं तो रखेंगे, आप कैश में रखेंगे। अगर किसी को इनकम दे रहे हैं तो भी आप कैश से देंगे, अगर कोई खर्चा कर रहे हैं तो भी आप कैश से देंगे। तो यहाँ पर जो कैश Account है ना, उसका इस्तेमाल तो हम बहुत ज़्यादा बार करते हैं Tally में। और ये आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ पर हमेशा डबल एंट्री सिस्टम होता है, जिसमें तीन तरीके के खाते होते हैं। और ये तीन तरीके के खाते मैंने आपको अलग-अलग करके बता भी दिए थे पिछले वीडियो में। अगर आपने नहीं देखे हैं तो एक बार फिर से देख लीजिएगा। तो आप ये तो समझ गए कि दो खाते हमेशा प्रभावित होते हैं, एक क्रेडिट होगा तो एक डेबिट होगा, अगर एक डेबिट होगा तो दूसरा क्रेडिट होगा। ये तो होना ही है अगर आप Tally में एंट्री करते हैं तो। अब समझ लेते हैं कि जो जर्नल होता है उसका प्रारूप क्या होता है, किस तरीके से वहां पर एंट्री की जाती है। इसको हिंदी में रोजनामचा कहते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ जर्नल की मैनुअल एंट्री का प्रारूप कि मैनुअली कैसे एंट्री की जाती है। तो सबसे पहला जो जर्नल का कॉलम होता है उसमें डेट लिखी जाती है। अब यहाँ पे डेट क्रम वाइज लिखी जाती है, यानी जो चीज़ पहले की गई उसको पहले लिखा जाएगा और जो चीज़ बाद में की गई उसको बाद में लिखा जाएगा। ये इसका नियम है। उसके बाद में यहाँ पर पर्टिकुलर्स का ऑप्शन होता है। पर्टिकुलर्स मीन्स विवरण, यानी आप कहीं से कुछ ले रहे होंगे तो दे भी रहे होंगे। तो यहाँ पे अगर हम लाइट बिल दे रहे हैं तो वो कहाँ से दे रहे हैं, कैश Account से दे रहे हैं। आप देख रहे हैं लाइट बिल वाला जो Account है वो डीआर है और ये कैश वाला जो Account है वो सीआर होगा। और इसके नीचे आप देख रहे होंगे शॉप इलेक्ट्रिसिटी बिल लिखा हुआ है, इसको कहते हैं हम नरेशन। Tally में भी हम नरेशन लिखेंगे, वहां से ये क्लियर हो जाता है कि ये जो अभी लाइट बिल का पैसा गया है ये कौन सी लाइट बिल है, दुकान की है या घर की है। तो यहाँ पर ये एंट्री भी होती है। इसके बाद जो आपका मैनुअल रजिस्टर है उसमें होता है लेज़र फॉलो, और इसको शॉर्टकट में हम एलएफ भी बोलते हैं। ये आपके लेज़र बुक का पेज नंबर होता है, लेकिन Tally में ना यहाँ पे आपको पेज नंबर वगैरह डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ जर्नल एंट्री करनी है। यहाँ पे कोई पेज नंबर वगैरह कुछ नहीं डालना है, आपको सारी एंट्रीज अपने आप अपने अपने Accounts में पहुंच जाएंगी। इसके बाद यहाँ पर नंबर आता है डीआर Account का, तो उसको हम लिख देते हैं कितना अमाउंट है। तो यहाँ पर लाइट बिल के लिए पाँच हज़ार रुपये गए। और इसके बाद होता है सीआर का कॉलम, उसकी धनराशि लिखी जाती है। तो इस तरह से की जाती है जर्नल एंट्री मैनुअल रूप में। ये मैंने आपको इसलिए बताई है क्योंकि जब आप इसको Tally में करेंगे जर्नल एंट्री तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि वहां पे तो ये और ईजी होती है। हेलो, मैं हूं शर्मा। मैंने एक जनरल स्टोर खोला है जिसका हिसाब किताब मैं Tally में रखने वाला हूं। मैंने Accounting का बेसिक भी सीख लिया है, लेकिन हिसाब किताब कैसे बनेगा, अगर कुछ शुरुआती एंट्री पता चल जाती तो बहुत अच्छा होता। तो शर्मा जी चिंता मत कीजिए, आपको शुरुआती एंट्रीज हम बताएंगे और यहाँ पर आप कैसे बेसिक एंट्री के साथ में उनके रूल्स भी अप्लाई करते हैं ये भी हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर शर्मा जी आपने सबसे पहले अपना जो व्यापार शुरू किया था उसके लिए बैंक से लोन लिया था और यहाँ पर आपने बैंक से लोन के तौर पर आठ लाख रुपए लिए थे जो अपने व्यापार में लगाए थे।
अब ये जो आपने पैसे व्यापार में लगाए थे इसे हम कैपिटल कहेंगे, जो आप व्यापार में लगा रहे हैं, पूंजी या कैपिटल। और यहाँ पर जो Tally में आप एंट्री करेंगे उसमें आपका कोई पर्सनल Account नहीं खोला जाएगा। हाँ, आपका Account खोला जाएगा, लेकिन उस Account को हम कैपिटल Account कहेंगे। तो चलिए यहाँ पर शुरू करते हैं। जो आपकी सबसे पहली एंट्री होगी जब आप बिजनेस को स्टार्ट करेंगे, तो वो जो पहली एंट्री होगी वो होगी शर्मा जी ने व्यापार प्रारंभ किया, शर्मा जी स्टार्टेड बिजनेस। और शर्मा जी ने व्यापार में जब शुरू किया तो 8 लाख रुपए लगाए। तो यहाँ पर हम Accounts के रूल भी जान लेते हैं जो हमने पहले पढ़े हैं। तो यहाँ पर जो शर्मा जी हैं वो एक रियल पर्सन है या व्यक्ति हैं, और रियल पर्सन और व्यक्ति के जो Account होते हैं वो पर्सनल Account बोले जाते हैं। अब जो पर्सनल Account है वो कैपिटल Account में उसकी एंट्री होगी। और पर्सनल Accounts के रूल्स क्या होते हैं? डेबिट द रिसीवर और क्रेडिट द गिवर. तो यहाँ पर प्राप्त करने वाले को डेबिट करो और देने वाले को क्रेडिट करो। अब क्योंकि शर्मा जी पैसे दे रहे हैं तो यहाँ पर उनको क्रेडिट किया जाएगा। इसी तरह से जो दूसरा Account यहाँ पर प्रभावित होगा वो है कैश Account. और कैश Account आता है रियल Account के अंतर्गत, जो कि आपकी संपत्ति होती है, एसेट्स होता है, यानी जो पैसा बिजनेस में आ रहा है जिससे आप सारे काम करने वाले हो बिजनेस के, वो आपकी मूल संपत्ति भी तो कहलाता है। अब चूंकि ये रियल Account के अंतर्गत आता है तो रियल Account के नियम क्या कहते हैं? डेबिट व्हाट्स कम इन और क्रेडिट व्हाट्स गोज आउट। तो अब ये पैसा आ रहा है कि जा रहा है? ये पैसा आ रहा है। अब जो चीज बिजनेस में आएगी उसे क्या करेंगे? डेबिट करेंगे। तो यहाँ पर जो शर्मा जी का कैपिटल Account है वो क्रेडिट होगा और जो कैश Account है वो डेबिट होगा। तो अब चलिए जान लेते हैं इसकी एंट्री जनरल Account में यानी रोज नामचा में कैसे होगी। तो यहाँ पर जो कैश एसी है वो डीआर होगा और जो कैपिटल एसी है वो सीआर होगा और नीचे नरेशन में आएगा शर्मा जी स्टार्टेड बिजनेस। अब चलिए थोड़ा सा और सीख लेते हैं। यहाँ पर शर्मा जी ने जब व्यापार शुरू किया तो उन्होंने कैश एक जनरल स्टोर भी खरीदा और उन्होंने उसको परचेज किया, लेकिन ये वो परचेज नहीं है जो शर्मा जी कुछ बेचने के लिए खरीद रहे हैं, ये उनकी प्रॉपर्टी है यानी एसेट्स है। तो अब देख लेते हैं इसकी एंट्री आप कैसे करेंगे। तो यहाँ पर जो शर्मा जी हैं उन्होंने 1 लाख रुपए लगाकर एक दुकान खरीदी। अब यहाँ पर दुकान क्या है? दुकान एक बिल्डिंग है और बिल्डिंग किसके अंतर्गत आती है? रियल Account के अंतर्गत। अब रियल Account के अंतर्गत आपने जो बिल्डिंग खरीदी है वो क्या है? वो एसेट्स है। और यहाँ पर रियल Account के रूल क्या कहते हैं? Debit what's come in, credit what's goes out. यहाँ पर ये जो बिल्डिंग शर्मा जी ने खरीदी है वो डेबिट होगी और किससे खरीदी है? 1 लाख रुपए से, जो कि कैश है। और ये कहां से गया था? आपके रियल Account से, जो हमने अभी शुरुआत में जमा किया था अभी पिछ-, पिछली एंट्री में। अब जो कैश है वो कहां पर जमा है? रियल Account में। जो कैश Account है वो रियल Account के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर जो कैश Account है वो भी रियल Account के अंतर्गत आता है और वो भी आपका एसेट्स है।
अब चूंकि ये जा रहा है तभी तो बिल्डिंग हम खरीद रहे हैं, तो ये जा रहा है तो यहाँ पर रूल क्या अप्लाई होगा, क्रेडिट वाट्स गोज आउट। तो यहाँ पर ये जो कैश Account होगा वो क्रेडिट होगा और जो बिल्डिंग Account होगा वो डेबिट होगा। तो चलिए इसको समझ लेते हैं कि कैसे हम एंट्री करेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, तो यहाँ पर इसकी एंट्री इस तरह से होगी, building account AC debit to cash account. आज नगद कल उधार। हेलो, मैं हूं शर्मा और मैंने एक जनरल स्टोर खोला है जिसका हिसाब किताब मैं Tally में रखने वाला हूं। Accounting का बेसिक भी सीख लिया है, लेकिन ये नगद और उधार माल की एंट्री कैसे करनी है समझ में नहीं आ रहा है। तो शर्मा जी, आपने बोर्ड तो बहुत अच्छा लगवाया है आज नगद कल उधार का, लेकिन एंट्री कैसे करनी है, कैसे समझना है, कौन सा नगद होगा कौन सा उधार होगा, ये हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं नगद एंट्री और उधार एंट्री में क्या अंतर होता है। आप जब माल खरीदते हैं किसी से तो या तो नगद खरीदते हैं या उधार खरीदते हैं, लेकिन जो एंट्री है वो थोड़ी सी अलग-अलग होती है, बस उसको देख के समझना होता है कि उधार है या नगद है। तो यहाँ पर हम आपको दो एंट्री दिखा रहे हैं, एक तो गुप्ता जी से माल खरीदा या बेचा और दूसरी जो एंट्री है वहाँ लिखा है माल खरीदा या बेचा। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सी एंट्री नगद की है और कौन सी एंट्री सेल की है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जहाँ पर माल खरीदने वाले का नाम लिखा हो और यह नहीं लिखा हो कि नगद है या उधार है, तो उसे हमेशा उधार ही खरीदा या बेचा समझा जाएगा। एक बार फिर से समझिए, यहाँ पर नाम तो लिखा है गुप्ता जी से माल खरीदा या गुप्ता जी को माल बेचा, लेकिन ये नहीं लिखा है कि नगद बेचा या उधार बेचा, नगद खरीदा या उधार खरीदा। तो ये जो एंट्री है वो उधार में ही समझी जाएगी। यहाँ पर दूसरी जगह लिखा हुआ है माल खरीदा या माल बेचा, और जब माल खरीदने वाले का नाम ना लिखा हो तो समझा जाएगा कि माल नगद खरीदा गया है या नगद बेचा गया है। सिंपल इतना सा मेथड है। तो आशा है आप समझ गए होंगे कि उधार एंट्री और नगद एंट्री कैसे करते हैं। तो चलिए इसके कुछ उदाहरण ले लेते हैं। अब यहाँ पर कौन-कौन से दो खाते प्रभावित होंगे, एक गुप्ता जी का और एक जो पंद्रह हजार रुपये का माल खरीदा है वो। अब माल खरीदना क्या है, ये माल जो हम खरीद रहे हैं ये बेचने के लिए खरीद रहे हैं। पिछली बार जब हमने बिल्डिंग खरीदी थी ना, वो बेचने के लिए नहीं खरीदी थी, वो हमारा एसेट्स था। ये जो हम खरीदारी कर रहे हैं ये हमारा एक्सपेंस है, जो हम परचेज कर रहे हैं ये माल खरीदने के लिए कर रहे हैं। और यहाँ पर जो गुप्ता जी हैं वो एक रियल पर्सन है। दोनों चीज़ों को आपको अच्छे से समझना है। अब जो रियल पर्सन का Account होता है वो आता है पर्सनल Account के अंतर्गत, और जो एक्सपेंस का Account होता है यानी जो खर्चे होते हैं वो आते हैं नॉमिनल Account के अंतर्गत। अब देख लेते हैं पर्सनल Account में जो Accounting के रूल्स हैं वो क्या कहते हैं। अब वो रूल्स कहते हैं डेबिट द रिसीवर और क्रेडिट द गिवर। तो गुप्ता जी आपको कुछ दे रहे हैं ना, तो यहाँ पर जो एंट्री आएगी वो आएगी क्रेडिट द गिवर. अब ये जो Account है क्रेडिट किया जाएगा। अब इसके बाद दूसरी एंट्री देख लेते हैं, जो एक्सपेंस है वो पंद्रह हज़ार रुपये का है और जो कि नॉमिनल Account के अंतर्गत आता है। अब नॉमिनल Account के रूल्स क्या कहते हैं? Debit all expenses and losses, credit all incomes and gains. तो अभी ये क्या हुआ, जो एक्सपेंस है वो हमेशा डेबिट होगा, तो यहाँ पर डेबिट ऑल एक्सपेंस के हिसाब से हम इसको डेबिट करेंगे। अब यहाँ पर अगली एंट्री है माल खरीदा। तो जहाँ पर किसी व्यक्ति का नाम नहीं है वहाँ पर वो एंट्री नगद समझी जाएगी। और नगद एंट्री के लिए आप पैसा कहाँ से देंगे? अपने कैश Account से देंगे। तो यहाँ पर हमने पंद्रह हज़ार रुपये का माल खरीदा है, नीचे इसके रूल्स भी आ गए। तो यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये का माल हमने खरीदा है। खरीदारी क्या है? एक परचेज है जो कि एक्सपेंस के अंतर्गत आती है और सारे एक्सपेंस और लॉसेज आपके कौन से Account के अंतर्गत आते हैं? नॉमिनल Account के अंतर्गत। और जो कैश Account है, क्योंकि कैश जाएगा जब आप कुछ खरीदेंगे तो वो कौन से Account के अंतर्गत आता है? रियल Account के अंतर्गत। तो यहाँ पर रियल Account और नॉमिनल Account दोनों Account प्रभावित होंगे। तो सबसे पहले रियल Account के रूल्स जान लेते हैं। तो रियल Account के रूल कहते हैं डेबिट व्हाट कम इन और क्रेडिट व्हाट गोज आउट. तो यहाँ पर क्योंकि पैसा बाहर जा रहा है तो इसको क्रेडिट किया जाएगा। और नॉमिनल Account के रूल्स कहते हैं debit all expenses and losses और credit all income and gains. अब चूंकि ये एक्सपेंस है तो क्या होगा? डेबिट होगा और यहाँ पर हम इसको डेबिट लिखेंगे। तो आशा है आप समझ गए होंगे कि उधार और नगद की एंट्री कौन-कौन सी होती है और कौन-कौन से Account क्रेडिट और डेबिट होते हैं। मुझे रुपए की ज़रूरत है, तो ये हैं शर्मा जी और ये कह रहे हैं इन्हें रुपए की ज़रूरत है। मैंने एक जनरल स्टोर खोला है जिसका हिसाब किताब मैं Tally में रखने वाला हूँ। मैंने Accounting के बेसिक भी सीख लिए हैं, कुछ बेसिक ट्रांजैक्शंस भी कर लिए हैं, लेकिन अब मुझे ज़रूरत है अपने खर्चे के लिए कुछ पैसे की। मैं क्या करूँ? तो शर्मा जी ये पैसा आपको मिलेगा आपकी दुकान से, लेकिन इसके लिए आपको कुछ नियम भी जानने ज़रूरी हैं। अब चूंकि दुकान आपकी है तो आपको पैसे लेने से तो कोई रोक नहीं सकता, लेकिन उसका जो हिसाब किताब है वो रखना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए समझ लेते हैं। तो यहाँ पर शर्मा जी ने अपने निजी खर्चे के लिए अपनी दुकान से कुछ पैसे लिए और ये जो पैसे शर्मा जी ने लिए हैं ये ड्राइंग्स कहलाएंगे, यानी हिंदी में आहरण। अब यहाँ पर शर्मा जी ने दुकान से पाँच सौ रुपये लिए जो उनकी निजी खर्चे के लिए हैं, यानी उनके पर्सनल एक्सपेंसेस के लिए हैं। दुकान से इसका कोई लेना देना नहीं है, वो पैसे शर्मा जी को वापस करने होंगे। ये हम पिछले एक वीडियो में समझ चुके थे जब हम Accounting पढ़ रहे थे स्टार्टिंग में। अब यहाँ पर ये जो खर्चा है, मैंने आपको बताया था कि दो Account जब कोई ट्रांजैक्शन होता है तो हमेशा प्रभावित होते हैं और उन Account के मैंने आपको नियम भी बताए थे, नियम नीचे आ गए। यहाँ पर जो दो Account हैं वो प्रभावित होंगे कौन-कौन से? पहला तो कैश Account और दूसरा ड्राइंग्स Account.
तो कैश Account के नियम हम जान लेते हैं। कैश Account आता है रियल Account के अंतर्गत और रियल Account के जो नियम है वो क्या कहते हैं? डेबिट व्हाट्स कम इन और क्रेडिट व्हाट्स गोज आउट। यानी जो बिजनेस में आ रहा है उसे डेबिट करो और जो जा रहा है उसे क्रेडिट करो। तो जो कैश है वो जा रहा है ना, तो यहाँ पर क्रेडिट व्हाट्स गोज आउट वाला जो नियम है वो लगेगा और कैश Account क्रेडिट होगा। इसके बाद आ जाते हैं ड्राइंग्स Account पर। ड्राइंग्स Account क्योंकि शर्मा जी के नाम है, शर्मा जी के नाम से ही ड्राइंग Account बनेगा और शर्मा जी एक रियल पर्सन है और जो भी रियल पर्सन होते हैं उनके जो खाते होते हैं वो किसके अंतर्गत आते हैं? पर्सनल Account के अंतर्गत। और पर्सनल Account के नियम क्या कहते हैं? डेबिट द रिसीवर और क्रेडिट द गिवर। लेने वाले को डेबिट करो और देने वाले को क्रेडिट करो। तो यहाँ पर शर्मा जी क्या है, पैसे ले रहे हैं, तो यहाँ पर नियम कौन सा लगेगा? डेबिट द रिसीवर। तो देख लेते हैं, ड्राइंग्स Account आएगा पर्सनल Account के अंतर्गत और इसमें जो नियम है वो लगेगा डेबिट द रिसीवर, यानी ड्राइंग्स Account डेबिट होगा और कैश Account क्रेडिट होगा। अब चलिए एक और जनरल एंट्री देख लेते हैं। यहाँ पर शर्मा जी ने अपने दुकान की जो लेबर है उसको मजदूरी दी और वो जो मजदूरी है वो शर्मा जी ने कैश में दी या उधार में दी, ये कैसे आप पहचानेंगे? यहाँ पर आप ऊपर देख रहे हैं जब हमने मजदूरी दी है तो हमने किसी का नाम नहीं लिखा है और ये भी नहीं लिखा है कि वो नगद है या उधार है। तो जहाँ पर सिर्फ ये लिखा हो कि ये चीज़ पेड कर दी गई है तो इसका मतलब ये है कि ये जो मजदूरी है वो कैश में दी गई है। तो अब यहाँ पर भी दो Account प्रभावित होंगे, कौन-कौन से होंगे ये भी देख लेते हैं। पहला Account कैश Account होगा क्योंकि ये जो पेमेंट है वो कैश में किया गया है और कैश Account आता है रियल Account के अंतर्गत। और रियल Account के नियम क्या कहते हैं? Debit what's come in, credit what's goes out. यानी ये जो मजदूरी है ये जा रही है, कुछ आ नहीं रहा है, तो जब चीज़ जा रही है तो क्या किया जाएगा? क्रेडिट किया जाएगा। तो यहाँ पर कैश Account क्रेडिट होगा। इसके बाद मजदूरी यानी वेजेस है, वो क्या है? वो हमारे एक्सपेंस हैं, हमारे बिजनेस के खर्चे हैं। हम अपने काम कराने के लिए अपने लेबर को, अपने एम्प्लॉयज़ को जो भी सैलरी देते हैं या मजदूरी देते हैं वो सारे हमारे खर्चे होते हैं। तो खर्चे वाला Account कहाँ आएगा? नॉमिनल Account के अंतर्गत। और नॉमिनल Account के नियम क्या कहते हैं? Debit all expenses and losses और credit all income and gains. यानी आपके जितने भी खर्चे हैं और नुकसान हैं उनको डेबिट कीजिए और जितनी भी आपकी इनकम है और प्रॉफिट है उसको क्रेडिट कीजिए। तो यहाँ पर क्या होगा? डेबिट ऑल एक्सपेंसेस वाला नियम लागू होगा, यानी इनका जो वेजेस वाला Account है वो डेबिट होगा और कैश वाला Account क्रेडिट होगा। हेलो, मैं हूं शर्मा। मैं Tally तो सीख रहा हूं लेकिन मेरे पास Tally है ही नहीं। मुझे Tally सीखने के लिए जो सॉफ्टवेयर है वो कहाँ से मिलेगा और कितने का मिलेगा? तो देखा आपने, शर्मा जी Tally तो सीख रहे हैं लेकिन उनके पास सॉफ्टवेयर नहीं है और वो इस कंफ्यूजन में है कि वो सॉफ्टवेयर जो Tally का है वो उन्हें कहाँ से मिलेगा, सीखने के लिए उसको कितने पैसे देने पड़ेंगे और अगर वो उसे बिजनेस के लिए इस्तेमाल करते हैं तो वो सॉफ्टवेयर उन्हें कितने का मिलेगा और कहाँ से वो उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
Tally अगर आप बिजनेस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस समय Tally का E R P nine software आप Tally की वेबसाइट से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो फिलहाल Tally के दो वर्जन मार्केट में उपलब्ध हैं, एक सिल्वर और एक गोल्ड। अब ये सिल्वर और गोल्ड क्या होते हैं? जो सिल्वर वर्जन है वो सिंगल यूज़र एडिशन है और आप उसे एक पीसी में इस्तेमाल कर सकते हैं, जबकि जो गोल्ड वर्जन है वो मल्टीपल यूज़र एडिशन है और उसे आप कई सारे कंप्यूटर्स में इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ तक कि नेटवर्किंग से भी आप वहाँ पर उस सॉफ्टवेयर को चला सकते हैं। जो सिल्वर वर्जन की कॉस्ट है वो है अठारह हज़ार रुपये, इसके साथ में जीएसटी अठारह परसेंट लगेगा। इसी के साथ में जो गोल्ड वर्जन है उसकी कीमत है चौवन हज़ार रुपये और इसमें भी आपको अठारह परसेंट जी एस टी देना होगा। अगर आप चाहते हैं Tally सॉफ्टवेयर को अपग्रेड करना तो आपको सिल्वर वर्जन के लिए छत्तीस सौ रुपये साल देने होंगे, गोल्ड वर्जन के लिए दस हज़ार आठ सौ रुपये साल देने होंगे और अगर आप ऑडिटर हैं तो इसके लिए आपको चौवन सौ रुपये देने होंगे। ये केवल जो सीए हैं, चार्टेड अकाउंटेंट हैं, उनके लिए है। तो यहाँ से जाके आप अपने सॉफ्टवेयर को रिन्यू करा सकते हैं। इसके बाद अगर आप चाहते हैं Tally सॉफ्टवेयर को रेंट पर लेना यानी किराए पर लेना, तो सिल्वर वर्जन के लिए आपको एक महीने के छः सौ रुपये खर्च करने होंगे, साथ में आपको अठारह परसेंट जी एस टी देना होगा। और इसी के साथ में अगर आप गोल्ड वर्जन को किराए पर लेना चाहते हैं तो आपको एक महीने के लिए अठारह सौ रुपये देने होंगे और साथ में आपको अठारह परसेंट जी एस टी भी देना होगा। लेकिन ये तो बात हो गई जितने भी बिजनेस सॉफ्टवेयर हैं जो अपने यहाँ पर Tally से व्यापार करना चाहते हैं, Account मेंटेन करना चाहते हैं उनके लिए। लेकिन सीखने वाले लोगों के लिए जो Tally सॉफ्टवेयर है वो बिल्कुल फ्री है। Tally के आप इन सॉफ्टवेयर को यानी ई आर पी नाइन को आप एजुकेशन मोड में अगर रन करते हैं तो वो बिल्कुल फ्री है। अब ये एजुकेशन मोड क्या है, चलिए समझते हैं। तो यहाँ पर शर्मा जी ने अपने Computer में जो Tally का एजुकेशन मोड है वो इंस्टॉल कर लिया है। और एजुकेशन मोड में इनको क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी। जब आप Tally E R P nine को अपने Computer में इंस्टॉल करेंगे और ऑल्ट डब्ल्यू प्रेस करेंगे तो Tally E R P education mode या शैक्षिक मोड में चालू हो जाएगा। इसमें आपको लॉगिन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। कंपनी और यूज़र की जो रिपोर्ट है वो केवल वर्तमान दिन के डेटा को दिखाएगी, यानी केवल उसी दिन के डेटा को दिखाएगी जिसमें आप उसे फीड करेंगे। इस टाइम पीरियड को एजुकेशन मोड में नहीं बदला जा सकता। यूज़र केवल महीने के एक, दो और इकतीस तारीख के लेन देन को ही रिकॉर्ड कर सकता है और इन तीन डेट्स के अलावा यहाँ पर कोई और एंट्री नहीं होगी। तो ये यहाँ पर बाउंडेशन है, बाकी सारी चीज़ें ज्यों की त्यों रहेंगी। आप जितनी चाहे Accounts बना सकते हैं, आप ग्रुप बना सकते हैं, आप स्टॉक एंट्री कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ ये जो यहाँ पर डेट का बाउंडेशन है ये आपके साथ में रहेगा। अब इस एजुकेशन मोड वाली जो Tally है उसको अपने सिस्टम में इंस्टॉल कैसे करते हैं, चलिए ये भी सीख लेते हैं। तो इसके लिए आपको जाना होगा Tally solution dot com slash download के ऑप्शन पर, और यहाँ पर आपको Tally के जितने भी अभी तक के वर्जन दिए गए हैं वो सभी आपको मिल जाएंगे, जैसे Tally E R P nine, Tally server, shopper nine, Tally developer nine और एड ऑन्स के ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेंगे। अब आप इसको यहाँ से सीधे सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके जो ऑप्शन हैं वो नीचे दिए गए हैं। यहाँ पर दो ऑप्शन आपको मिलेंगे, एक इंस्टॉल नाउ का और एक डाउनलोड लेटर का। तो जब आप इस बटन पर क्लिक करेंगे तो Tally सॉफ्टवेयर आपके Computer में डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। तो ये जो सॉफ्टवेयर है वो केवल चौरासी पॉइंट छः एम बी का है। तो अगर आपके पास अच्छा इंटरनेट कनेक्शन है तो एक मिनट के अंदर ही ये सॉफ्टवेयर आपके Computer में डाउनलोड हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर Tally का सेटअप डाउनलोड हो गया है। अब इस पर आपको डबल क्लिक करना है। यहाँ पर आपको देखेगा ये जो सॉफ्टवेयर है वो आपकी किस ड्राइव में इंस्टॉल होगा। अब यहाँ से आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से आपको जाना है इंस्टॉल के बटन पर और इसे क्लिक कर देना है। Tally सॉफ्टवेयर आपके Computer में इंस्टॉल हो चुका है। अब यहाँ से आपको इसे डन करना है। आप जैसे ही डन करेंगे तो Tally सॉफ्टवेयर आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको काम करना है एजुकेशन मोड में। तो अगर आपने Tally को ख़रीदा है तो आप यहाँ से उसे एक्टिव कर सकते हैं। अगर आप उसे रिन्यू करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। और अगर आपके पास रेंटल लाइसेंस है यानी आपने उसे किराए पर लिया है तो आप यहाँ से उसे एक्टिव कर सकते हैं। और अगर आप एजुकेशन मोड में Tally में काम करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। तो या तो आपको अपने माउस से इस पर क्लिक करना है एजुकेशन मोड पर, या फिर कीबोर्ड से सिंपल आपको डब्लू प्रेस करना है। तो आप यहाँ पर आ जाएंगे और आपको एंटर कर देना है। तो जैसे आप ये करेंगे तो आपको नीचे यहाँ पर दिखाई देगा लाइसेंस एंड सर्विस और यहाँ पर आपको एजुकेशन मोड लिखा हुआ दिखाई देगा। तो इस तरह से आप Tally को इंस्टॉल करके एजुकेशन मोड में काम कर सकते हैं और सीख सकते हैं Tally. इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि Tally में एक कंपनी कैसे क्रिएट करते हैं। अगर आपके मन में ये सवाल आ रहा है कि मेरी तो दुकान है तो मुझे कंपनी क्यों क्रिएट करनी है, या मेरा तो भैया छोटा सा काम है मुझे क्यों कंपनी क्रिएट करनी है, तो यहाँ पर जो Tally है वो आपके किसी भी व्यवसाय को कंपनी से ही संबोधित करती है। यानी उस वहाँ पर आपका जो भी काम है, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, उसके लिए आपको Tally में कंपनी ही बनानी पड़ेगी। तो Tally में आकर आप बड़े हो जाते हो, कंपनी बन जाती है आपकी। तो यहाँ पर जब आप Tally पहली बार ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा जहाँ पर लिखा होगा गेटवे ऑफ Tally. अब जब पहली बार आप Tally ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो कंपनी बनानी है और उसके बाद ही आप काम कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कंपनी इंफॉर्मेशन का ऑप्शन, और यहाँ पर कुल मिला के ये तीन चार गिने चुने ऑप्शन, जिसमें select company, log in as remote user, create company, backup, restore और क्विट। तो हम सबसे पहले क्रिएट कंपनी पर जाएंगे। आप कीबोर्ड से सी प्रेस कर कर भी इस ऑप्शन को ओपन कर सकते हैं, या फिर आप उस ऑप्शन पर क्लिक करके भी ओपन कर सकते थे।
अब यहाँ पर हम पहुँच गए कंपनी क्रिएशन के ऑप्शन पर, और ये वीडियो आपने बहुत सारे चैनल्स पे देखा होगा जहाँ पर Tally की शुरुआत होती है। शुरुआत यहीं से लोग करते हैं। तो जब आप कंपनी ही नहीं बनाएंगे तो लेन देन का हिसाब किताब आप कैसे रखेंगे? तो ये मान लीजिए एक बही खाता है, एक कंपनी है जहाँ पर हम लेन देन का हिसाब रखने वाले हैं और वो इसी कंपनी के लिए होगा। तो यहाँ पर अगर किसी के पास चार काम है, किसी के चार बिजनेस चलते हो तो कोई चार कंपनी बनानी होगी। हमारा तो भैया छोटा सा काम है, शर्मा जी का जनरल स्टोर, तो हम उसी का जो Account है वो बनाएंगे। तो यहाँ पर जो सबसे पहले आपको नेम दिखाई दे रहा है, यहाँ पर अपने बिजनेस का नाम हम डालते हैं। अब वो किसी भी नाम से हो, जैसे मैंने आपको बताया था कि आपको जो स्पेलिंग है वो अपने हिसाब से लिखनी है, यहाँ पर कोई भी कायदा कानून नहीं है। आप जो स्पेलिंग याद रख सको, जो स्पेलिंग आपके सरकारी कागजों में लिख रही हो, जो इनकम टैक्स रिटर्न आप भरते हो या जिस भी नाम से आपका काम चल रहा हो, उस नाम को आप यहाँ पर लिख दीजिए। तो हमारा तो छोटा सा काम है शर्मा जनरल स्टोर का, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं। तो ये देखिए हो गया बहुत सिंपल, हमने अपनी कंपनी का नाम रख दिया है। अब हम आगे चलते हैं। यहाँ पर हमसे पूछा जाएगा मेलिंग नेम। भैया कोई आपसे कोई संपर्क करेगा तो वो किस नाम से करेगा? जाहिर सी बात है आपकी कंपनी के नाम से ही करेगा। यही नाम हमने ऊपर लिखना है और यही नाम हमें नीचे लिखना है।